हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ को बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। तो सबसे पहले तो आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। मैं विश करती हूँ कि आपकी जो भी विशेस हैं वो सब पूरी हो इस साल में, और जो भी अपने गोल्स टारगेट्स अपनी लाइफ में अचीव करने हैं वो भी आप इस साल में अचीव कर पाएँ। और साथ में ही मैं आपको कहना चाहती हूँ कि कुछ नई जो अच्छी आदतें हैं वो आप अपनाइए, तो उससे आपकी लाइफ है जो बेटर बनेगी। और आज से मैं भी एक जो अच्छी हैबिट है वो शुरू करने वाली हूँ। कुछ वर्ड्स हैं जो वो मैं वीडियोस में ऐड करने वाली हूँ। कुछ नए वर्ड सीखेंगे हमें, जिससे हमारी जो वोकेबलरी है वो इम्प्रूव होगी। तो मैं खुद भी सीखूंगी और आपको भी सिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो, और जो वो वर्ड्स हैं वो आपको वीडियो के एंड में मिलेंगे। स्टोरी की शुरुआत में हम देखते हैं कि मैम्पी फॉरेस्ट के आसपास के जो विलेजेस हैं उनके लोग हैं एक जगह पे इकट्ठे हुए हैं। इसकी वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है। ये लोग काफ़ी समय से एक टाइगर से परेशान थे, तो आज उस टाइगर को कुछ हंटर्स ने मार गिराया है और ये लोग उसी को देखने के लिए जो इकट्ठा हुए हैं। और इतनी भीड़ में एक पर्सन है जिस जिसका नाम है, जो राइटर ने रखा है, टॉकटिव मैन। टॉकटिव मैन यानी कि जो बहुत सी बातें करता है, खुद से ही जो स्टोरीज है वो इन्वेंट करता रहता है। तो वो कुछ लोगों को उस भीड़ में से अपने पास बिठा लेता है और अपनी स्टोरी है जो सुनानी उन्हें शुरू कर देता है। तो वो अपने बारे में बताता है कि वो एक फर्टिलाइज़र कंपनी में काम करता था और उसकी वजह से उसे अलग-अलग बहुत दूर-दूर के गांव में जाना पड़ता था फर्टिलाइज़र को बेचने के लिए। तो एक बार ऐसे ही वो एक बहुत ही छोटे से गांव में जाता है, बहुत दूर होता है वो गांव और एक रेलवे स्टेशन के पास होता है। तो वहाँ पे जाता है वो। तो जब वो रेलवे स्टेशन पर पहुँचता है तो वहाँ पे उसे एक स्टेशन मास्टर मिलता है और एक पोर्टर मिलता है, और उसके अलावा उसे वहाँ पे कोई भी दिखाई नहीं देता। तो स्टेशन मास्टर है जो उसे welcome करता है, उसे अपने घर पे लेके जाता है, उसे खाना वाना खिलाता है और उसके बाद पोर्टर है जो उसे गांव में लेके जाता है ताकि वो अपनी बात है जो वो लोगों के सामने रख पाए और लोग हैं जो फर्टिलाइज़र है उसे खरीदें।
तो गांव में पहुंचकर वो लोगों को बताता है अपनी जो फर्टिलाइज़र है उसके फ़ायदों के बारे में और उसके बाद वो स्टेशन मास्टर के घर पर आता है जिसके बाद वो देखता है कि वहाँ उसे जो सोने के लिए जगह नहीं मिलेगी क्योंकि वो घर है बहुत छोटा है, इसलिए वो स्टेशन पर चला जाता है। अब जो स्टेशन मास्टर है वो बहुत काइंड होता है, तो वो अपना जो वहाँ उसका एक एक कह लो कि जो उसका ऑफिस है उसकी जो कीज़ है उसे दे देता है ताकि वो अपनी रात है वहाँ पे गुजार सके। जब वो स्टेशन पे जाता है तो उससे जो स्टेशन मास्टर है उसे वार्न करता है कि वो बाहर ना घूमे क्योंकि वहाँ बहुत से जो जंगली जानवर हैं घूमते हैं जो उसे खा जाएंगे, तो इसे इसलिए उसे जो अपने रूम में ही रहना पड़ेगा। <clears throat> तो जब रात में वो बहुत से जानवरों की आवाज़ें सुनता है और वो देखने के लिए अपने रूम से बाहर आ जाता है और जैसे वो बाहर आता है तो थोड़ी देर बाद वो देखता है कि उसके पीछे एक टाइगर खड़ा हुआ है, तो वो भागकर अपने रूम में चला जाता है और ख़ुद को बचाने के लिए वो जितना भी रूम में फर्नीचर पड़ा था वो अपने सामने रख देता है, क्योंकि उसने देखा था कि जो आ, सर्कस में काम करने वाले शेर होते हैं, जो भी जानवर होते हैं, वो इस फर्नीचर से कंट्रोल किए जाते हैं उस सर्कस वालों के द्वारा। तो वो भी वही करने की कोशिश करता है, यहाँ पे उस शेर को डराने की, जो टाइगर है उसे डराने की कोशिश करता है। तो थोड़ा टाइम है जो उनमें चलता रहता है ये कि टाइगर उसे अटैक करने की कोशिश करता है और वो खुद को बचाता रहता है फर्नीचर के सहारे से। अब जब कोई बात नहीं बन रही होती तो टाइगर को बहुत गुस्सा आता है, तो उस पे जो आ, ये टॉकटिव पर्सन है इसे एक नाइफ़ दिखाई देता है, वो नाइफ़ उठा के वो उस शेर के जो पंजे पे मारता है और उसे ज़ख्मी कर देता है। अब ऐसे ही सुबह हो जाती है तो स्टेशन मास्टर और पोर्टर आते हैं दोनों, क्योंकि उन्हें कुछ भी पता नहीं है, वो ऐसे ही जैसे नॉर्मली आते हैं वो आके रूम में घुस जाते हैं, पर वो जैसे ही ऐसे वो टाइगर को वहाँ पे देखते हैं वो वैसे ही वहाँ से भाग जाते हैं। स्टेशन मास्टर है जो वो अपने घर पे चला जाता है भागकर, और जो पोर्टर है वो एक पेड़ पर चढ़ जाता है और शेर है उसे उसका पीछा करता है बट वो बच जाता है।
तो उसके बाद एक जो ट्रेन है जो अपने टाइम पे आ जाती है और उसकी लाइट को देखकर उसकी आवाज़ है जो उसको सुनकर जो टाइगर है वो डर जाता है। तो उसके बाद वो फॉरेस्ट में चला जाता है और उसके बाद वो वहाँ पे वापस नहीं आता। तो वो सुना रहा है जो उसके पास लोग बैठे हैं कि ये जो लोग हैं जिन्होंने अभी टाइगर को मारा है ये असल में ब्रेव नहीं है। ब्रेव तो वो था जिसने कुछ भी ना होते हुए अपने पास कोई भी हथियार नहीं था तब भी उस टाइगर को फेस किया, तो वो ज़्यादा ब्रेव है। और ये वही टाइगर है, वो क्लेम करता है कि ये वही टाइगर है जिसे उसने ज़ख्मी किया था। और इस चीज़ को प्रूव करने के लिए वो बताता है कि उस उसके पास इस चीज़ का एविडेंस है, तो वो जाकर देख सकते हैं जो उसका जो पंजा है वो ज़ख्मी हुआ होगा। तो इतना कहने के बाद है वो जो चला जाता है और जो लोग उसकी बात सुन रहे होते हैं वो भीड़ में से जाकर वहाँ टाइगर की बॉडी जहाँ पे रखी होती है तो वहाँ जाते हैं और हंटर्स को बोलते हैं कि उसकी जो वो है टाइगर को देखना चाहते हैं। और जब वो देखते हैं वो देखकर हैरान रह जाते हैं, तो सच में ही जो उसके पंजे पे चोट का निशान होता है। तो इसके बारे में फिर वो हंटर से पूछते हैं, तो हंटर्स उसे बताते हैं कि ये जो कुछ ट्राइब्स हैं उनका ये एक तरह का रिचुअल है, जब भी वो एक छोटे जो बच्चा होता है टाइगर का उसे पकड़ लेते हैं तो वो उसे मारते नहीं हैं, बल्कि उसे ऐसे ही उसका जो पंजा है वो थोड़ा ज़ख्मी कर देते हैं ताकि वो उन्हें नुकसान ना पहुंचा पाए। तो यहाँ से लोगों को पता चल रहा है, चलता है कि वो जो पर्सन है, टॉकटिव पर्सन है, ऐसी बातें बना रहा था, उसकी बात में कोई सच्चाई नहीं है। Throng, large crowd of people, यानी कि भीड़। Carcass, dead body of an animal, जानवर का मृतक शरीर। Convolvulus एक तरह का फ्लावर होता है। Bamboo ये एक प्लांट है जिसे कहते हैं बांस। Indignant, एंग्री होना, कुछ भी गलत हो रहा है, कोई भी गलत सिचुएशन है या कोई भी गलत बिहेवियर हो रहा है, उस चीज़ पे गुस्सा करना। So thank you.